इस वीडियो में बताई गई सारी जानकारी पब्लिक प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध है। इसमें ऐसी कोई जानकारी नहीं दी गई है जिससे हमारे सुरक्षा बलों की गोपनीयता भंग होती है। Defence Detective सेना का सम्मान करता है और उन्हीं जानकारियों के आधार पर काम करता है जो सार्वजनिक रूप से मौजूद हैं।
जो कॉरिडोर बनने वाला है, क्योंकि मुझे लगता है कि जो हमने इंटरनेशनल नॉर्थ साउथ कॉरिडोर बनाया उसके बाद ये उससे भी बड़ी चीज होने वाली है, मुझे लगता है। क्या कहते हैं आप?
सर देखें, ये बहुत बड़ी चीज होने वाली है, लेकिन ये इसका क्वांटम और इसके अफेक्ट्स को समझने के लिए पहले हमें ओबीआर समझना पड़ेगा।
हम्म, बिल्कुल, बिल्कुल।
ओबीआर के पहला मेन शाखा कौन सी है ओबीआर की, जो ऊपर ऊपर सीधी जाती है बेलारूस तक, उसको हम काउंटर करते हैं आईएनएसटी से जी, ठीक है।
बेलारूस तक, हाँ। हम्म।
दूसरा जो जाती है ओबीआर की रूट, वो जाती है नीचे टर्की में एक रेल लाइन आती है कजाकिस्तान अजरबैजान से होते हुए। India अभी चाबहार से दूसरा कॉरिडोर बना रहा है जो अफगानिस्तान से सेंट्रल एशिया के अंदर जाएगा, हम उसके ऊपर काउंटर कर रहे हैं। वो साउथ ईस्ट एशिया में तो चाइना को स्पेशली ओबीआर का साउथ ईस्ट में कुछ इतना खास नहीं कर रहा, पर India कर रहा है। India trilateral highway, Kandla multi modal logistic जो प्रोजेक्ट है, जो बे ऑफ बंगाल में पोर्ट्स को अक्वायर करना।
मतलब हम अपने ईस्ट और वेस्ट दोनों तरफ काम कर रहे हैं।
बिल्कुल। अब बात है जहां प्रोजेक्ट गेटवे किसको काउंटर करेगा, कौन से रूट को। ओबीआर का जो एक बहुत ही मेन और बड़ा जो रूट है वो है अंतालिया या इस्तानबुल पे जाके जो खत्म होता है, वो जो बीच में आता है और अंतालिया या इस्तानबुल उन दोनों में से किसी एक पे जाके खत्म होता है, उसको काउंटर करेगा हमारा एक प्रोजेक्ट गेटवे हो गया या India Middle East Europe economic corridor हो गया।
हम्म, हम्म।
इसके अंदर देखे ना, ये आपका कहाँ जाएगा, मुंबई से UAE, Saudi, Jordan, Israel, इसराइल से देखें Cyprus will act like a security post, logistic post, refuelling post, ठीक है, और भी बहुत सारी पोस्ट है। ग्रीस, हम लोगों को बाय the way गलत पढ़ा है कि आपके India में भी माशाल्लाह एजुकेशन सिस्टम ऐसा ही है कि Turkey is the gateway to Europe, पर वो एक्चुअली इट इज़ ग्रीस, ठीक है, actually it is Greece.
Actually actually actually
तो वो फिर ग्रीस का गेटवे है और ग्रीस में फिर हम एंटर हो जाते हैं और ग्रीस से फिर आपका आगे हैमबर्ग तक जाएगा जर्मनी के। आप देखें दोनों बिजीएस्ट पोर्ट यूरोप के और दोनों सबसे बड़े। नीचे आपका पिराइडस पोर्ट है ग्रीस का, यूरोप का, ऊपर हैमबर्ग पोर्ट है आपका, बीच में पूरा यूरोप है और बीच में इटली का भी आएगा रोल, इटली में भी कुछ चीजें इटली के थ्रू भी भेजी जाएंगी, उधर भी पोर्ट्स को अक्वायर किया जाएगा।
हम्म, ग्रीस का, बिल्कुल।
और फिर आगे हैमबर्ग से अटलांटिक ओशन अमेरिका। तो ये India का भी एक और रूट भी आना है सौ साल बाद।
आप ये तो बड़ा वाइड हो गया, ये तो ये तो बड़ा वाइड हो गया।
सर बहुत वाइड हो गया, लेकिन आप इसको कंपेयर करें ट्रेडिशनल रूट से स्विस कैनाल के, ये इसके इस रूट के अंदर आप ये समझें कि 35% लॉजिस्टिक कॉस्ट कम होगी, अराउंड 10 से 12 दिन कम होंगे, ठीक है, और इसके अलावा इसके अंदर किलोमीटर जो डिस्टेंस है वो भी कम होगा।
हम्म।
लॉजिस्टिक कॉस्ट और किलोमीटर दोनों अलग अलग हैं। कैसे? स्विस कैनाल अथॉरिटी को आपको पैसे देते हैं शिपिंग लाइन्स और पर शिप के हिसाब से, और टाइमिंग होती है वन बाय वन वो गुजरेगी फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व के हिसाब से, तो इधर वो हिसाब किताब
बिल्कुल। वहां पे आपकी वेटिंग टाइम भी है, आपकी वेटिंग टाइम भी होती है, वो भी आपका टाइम खराब होगा वहां पे।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल ऐसी तरीके से, और किलोमीटर भी आपके कम हो जाते हैं इस, इस अगर इधर आते हैं। और फिर देखें, अगर मैं प्रोजेक्ट गेटवे का मैं सबको बोलूंगा पीडीएफ फाइल अपलोड की हुई है जिसके ऊपर डिक्लेरेशन साइन साइनें जिसकी हुई है, एमईए की वेबसाइट पे जाके पढ़ें। ये सिर्फ कॉरिडोर में सिर्फ ट्रेन नहीं जा रही, इसके अंदर एक ग्रीन हाइड्रोजन की पाइपलाइन भी है, इसके अंदर डिजिटल कनेक्टिविटी भी है, इसके अंदर आपकी इलेक्ट्रिसिटी भी है, एनर्जी सप्लाई भी है। अब इसको हम एक एक करके सर देखते हैं। पहले तो मैं आपके आ जाते हैं ट्रेन के ऊपर। India के बाद दुनिया में सबसे ज्यादा एक्सपीरियंस भी है, दुनिया का सबसे पावरफुल फ्राइट इंजन भी India में ही बनता है, एल्स्टॉम जो बनाता है India के साथ मिला मिलके, वैग 114 मेरे ख्याल से 12000 हॉर्स पावर का।
हम्म, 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 हम्म।
और India is the only country in the world to operate double decker container train, freight train, दुनिया में और कोई मुल्क नहीं चलाता,
हाँ, फ्रेट ट्रेन्स, बिल्कुल बिल्कुल।
तो वो सिर्फ India चलाता है। तो ये एक्सपीरियंस India के पास है। सिर्फ जाहिर सी बात है India को तो चाहिए ना, when you you are on the path to become the world's largest factory, आपको अपनी शिपिंग लाइंस भी चाहिए, ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर्स भी चाहिए, अपने ट्रेड रूट्स को सिक्योरिटी भी चाहिए। तो वो सारा India के, तो वो एड ऑन एक के बाद एक के बाद चीजें ऐड होती जाती हैं। अब ग्रीन हाइड्रोजन पे आ जाए, India is already the largest manufacturer of green hydrogen electrolyzers and India is also the largest producer of green hydrogen.
अभी तीन दिन पहले खबर आई थी तमिलनाडु चेन्नई में टूटीकोरिन पोर्ट पे एक पूरा टर्मिनल ग्रीन हाइड्रोजन को एक्सपोर्ट करने के लिए पूरा टर्मिनल उस हिसाब से बनाया जा रहा है डिजाइन करके। तो आप उसके अंदर आप चले जाएं। उसके अलावा फिर आप आ जाते हैं डिजिटल कनेक्टिविटी पे। दो चीजें इसके अंदर मैं बताना चाहूंगा कि देखें दुनिया में जो रिपोर्ट्स कहती हैं कि अगले दस साल में दुनिया का जो डेटा हब है वो India होगा, डेटा सेंटर्स का हब वगैरह भी। Data is the new oil, पहली चीज। और दूसरी चीज इसके अंदर मैं ये कहूंगा कि already Tata Communications is the largest owner और operator of the under sea cable network of the world. 25% दुनिया की केबल्स टाटा कम्युनिकेशंस के पास है। बाय the way 25% भी पुराना आंकड़ा है, कहीं बढ़ भी ना गया हो, क्योंकि ये चार पांच साल पुराना चार पांच साल पुराना आंकड़ा बता रहा हूँ जी।
बढ़ भी गया होगा, बिल्कुल। बिल्कुल बढ़ भी गया होगा।
और आखिर में हमारा आ जाता है इलेक्ट्रिसिटी। India का सर मैंने बीच में एक वीडियो की थी, how India will become the power house of Asia, ठीक है। तो अब लग रहा है कि एशिया से भी आगे की कहानी निकल गई है, अभी ये शायद यूरोप तक पहुंच जाए, ठीक है। आईटीआर प्रोजेक्ट वगैरह भी है ऑलरेडी, आपका भूटान नेपाल बांग्लादेश एक्सपोर्ट हो रहा है।
और हाँ, इसमें एक चीज शायद भाई मैं दर्शकों के लिए ऐड करना चाहूंगा कि अभी फ्रांस से हमारा शायद कोई न्यूक्लियर पावर को लेकर अ, समझौता हुआ है और उसमें हम बहुत हाँ।
Civil nuclear civil nuclear deal हो रही है और उसके अंदर छोटे रिएक्टर, India के पास बड़े रिएक्टर की टेक्नोलॉजी है, छोटे रिएक्टर की नहीं, वो फ्रांस के पास है, वो मांगी जा रही है। अमेरिका से भी मांग रहे हैं और फ्रांस से भी, तो दोनों से जो, जो पहले दे दे, ठीक है, तो वो भी उनके इसमें काम हो रहा है। उस प्लस ये कि म्यांमार के साथ आपका एग्रीमेंट हो चुका है, अंडर कंस्ट्रक्शन है। श्रीलंका के साथ हो चुका है, उसका कंस्ट्रक्शन शुरू होने वाली है। और दो हफ्ते पहले आया था कि सिंगापुर को India will export four gigawatt electricity through Andaman Nicobar island. तो जब इतना सब जा रहा है तो फिर यूएई भी जा सकता है, सऊदी भी जा सकता है, वहां से फिर आगे भी जा सकता है। अब इसके अंदर मैं एक और चीज मेंशन करना चाहूंगा, India का तो ठीक है, यूएई का भी ठीक है, अगर आप इसके अंदर आप जो है सऊदी का हाइफा पोर्ट और सऊदी इसराइल और उसके ये डिप्लोमेटिक लिंक देखें,
इज़राइल का हाँ। हुँ, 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 हुँ।
it is a one step forward towards a new geopolitics of the region, ठीक है। फिर इसराइल में हाइफा पोर्ट हमारा ही है। फिर आगे आप ग्रीस में चले जाएं, ग्रीस में तीन पोर्ट्स को अक्वायर किया जा रहा है, और शायद इटली में भी आ जाए खबर छह महीने बाद कि भाई इटली की भी पोर्टें अक्वायर कर ली हैं हमने, ठीक है। तो ये कुछ चीजें, अच्छा ये सारे पोर्ट्स पे Indian Navy भी डॉक हो सकती है, मेरा बताने का मतलब ये था, ये इधर सिर्फ ट्रेड नहीं होता।
बिल्कुल, मतलब ये सिर्फ बिज़नेस का नहीं है, ये डिफेंस कॉपरेशन में भी आएगा।
बिल्कुल, अ, मैंने कहा ट्रेड सिक्योरिटी, ट्रेड रूट्स को भूल जाए, ट्रेड रूट की security, security is much important than trade routes, ठीक है।
हाँ, ट्रेड सिक्योरिटी बिल्कुल। hmm, hmm, hmm. एक्चुअली।
तो वो वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब सर जो इंपॉर्टेंट चीज है इसके अंदर, आप एल शेप में देखें, ईरान आता है यूं नीचे यूएई और यूं जाके सऊदी से इसराइल तक, एल शेप में ये आपका ऑयल एंड गैस कॉरिडोर हो सकता है।
हम्म।
ठीक है, उसके अंदर ऑयल और गैस की पाइपलाइन डालने में कितना टाइम लगेगा? कुछ भी टाइम नहीं लगेगा अगर कॉरिडोर बन रहा है तो। अब इसके अंदर मैं सर कुछ चीजें आपको बताता हूँ। एक है ईस्ट, ईस्ट मेड पाइपलाइन, जो साइप्रस और इसराइल की, इसराइल से साइप्रस और साइप्रस से ग्रीस तक जाती है, 1900 किलोमीटर की। Annual production 10 billion cubic metres gas की। इसराइल के पास अपनी गैस फील्ड्स हैं, साइप्रस के पास अपनी गैस फील्ड्स हैं, ग्रीस के पास अपनी है।
ओह!
जो इसराइल की है वो तमार गैस फील्ड है, लीवतान गैस फील्ड है, साइप्रस के पास एप्रोडाइट गैस फील्ड है, और अगर आप ग्रीस में जाते हैं तो एगियन सी के अंदर, उसके अंदर बहुत सारे तीन पॉकेट्स हैं, तीन गैस फील्ड्स हैं, अलग अलग ब्लॉक्स हैं। ये आपका हो गया उसके अंदर। अब ये वही एनर्जी कॉरिडोर को एक्सपेंड किया जा सकता है। क्या वहां पर ओएनजीसी, ओएनजीसी विदेश लिमिटेड वहां पर ब्लॉक खरीद सकता है? क्योंकि दुनिया भर में तो खरीद ही रहा है, तो इधर खरीदने में कितना टाइम लगेगा?
पॉसिबिलिटीज़ हैं पॉसिबिलिटीज़ हैं।
बिल्कुल पॉसिबिलिटी सर, मैं बता ऐसे रहा हूँ कि पॉसिबिलिटी है, पता चले कल अनाउंस भी हो जाए, क्योंकि वो, वो ओएनजीसी के स्टॉक भी बहुत ऊपर गए मैं आज।
अनाउंस भी हो जाए, बिल्कुल। <laughs> बहुत ऊपर गए हुए हैं।
<coughs> एक और प्रोजेक्ट है आपका Euro Asian interconnector, European Union का, with Israel and Cyprus and Greece. इस प्रोजेक्ट में इसराइल जो है और साइप्रस ये दो गीगावाट कंट्रीब्यूट करते हैं और वो सप्लाई करते हैं यूरोप को, ये इलेक्ट्रिसिटी वाला। तो basically India is going to add a value, goodwill value, capex value, opex value, ठीक है, और हर किस्म की man made value, technological value, हर चीज की वैल्यू India आके ऐड कर रहा है इसके अंदर। अच्छा, इसके अंदर एक और चीज है सर जो अच्छी हुई है, जो देखनी चाहिए, स्विस can, Suez canal हमारे पास है ना दूसरी साइड भी, इजिप्ट का इकोनॉमिक जोन, वो भी मिल गया है हमें।
हुँ।
उधर भी तो सर गैस फील्ड है, Zohr gas field, Suez canal से 120 माइल ऊपर है, ठीक है। अब 120 माइल जब ऊपर जाता है तो आपका इसराइल से कितना दूर हुआ, इसराइल की गैस फील्ड से डेढ़ सौ, पौने दो सौ।
हाँ। हुँ, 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 हुँ।
तो आप ये समझें कि 500 माइल के दायरे के अंदर अंदर ये चारों पांचों गैस फील्ड्स हैं।
फ़ील्ड्स आ जाती हैं, बिल्कुल।
तो अब ये जो पूरा जो बने, अच्छा इसमें लीबिया भी आएगा फ्यूचर में, क्योंकि India ने लीबिया में भी किया हुआ और लीबिया में भी आ, लीबिया के ऑफशोर में भी गैस डिपॉजिट्स हैं, तो फ्यूचर में आपको लीबिया भी मिलेगा, क्योंकि इजिप्ट के बराबर में लीबिया, अल्जीरिया में India ने लिए में, लीबिया के बराबर में अल्जीरिया।
हुँ।
और आगे तो स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर आई, तो वो तो उसके ऊपर फिर कभी बात करेंगे, उसकी अलग ही कहानी है। तो ये सर सिर्फ एक चीज नहीं है, इसके अंदर बहुत कुछ है। और इसके अंदर एक और मैं अब मैं इसको कंपेयर करूंगा चाइना के साथ, ओबीआर के साथ, किस तरीके से। ओबीआर के जितने भी रूट हैं, एक रूट भी हंड्रेड परसेंट कंप्लीट है
नहीं है।
नहीं। यूरोप का तो कंप्लीट है ना, यूरोप को सिर्फ अपग्रेडेशन चाहिए, ऑलरेडी उनके पास रूट अवेलेबल है, ग्रीस से जर्मनी तक पूरा इंटरकनेक्टेड, सारी यूरोपियन यूनियन कनेक्टेड है। शिपिंग लाइंस और सी रूट्स वैसे भी अवेलेबल है, उनको सिर्फ मॉडर्नाइज करना है, उनके लिए सिर्फ एक वो फ्रेमवर्क तैयार करना है। बीच में सिर्फ एक मिडिल ईस्ट बच जाता है। कितना टाइम लगता है छब्बीस सौ किलोमीटर की रेलवे लाइन बनाने में India को? India कितना ते, तेईस अशारिया सात किलोमीटर एक दिन में बनाता है India,
और हाँ, बिल्कुल एक दिन में बनाता है, बिल्कुल। 100 दिन।
twenty three point seven.
100 दिन।
मैं कहता हूँ एक साल भी ले लें, ओबीआर के पंद्रह साल की तरह तो नहीं होगा ना।
1 साल भी ले ले, हाँ।
मैं पाइपलाइन भी डाल दें, उसके अंदर आप इलेक्ट्रिसिटी की लाइनें भी डाल दें, डिजिटल कनेक्टिविटी भी डाल दें।
नहीं होगा, नहीं होगा।
कितना टाइम लगता है अक्वायर होने में? पीछे क्या चल रहा है किसको क्या पता, हमें बता के थोड़ी ना करते हैं।
चल रहा हो, मे बी चल रहा हो मे बी चल रहा हो।
चल रहा है, मैं डेफिनेटली लिख के कह सकता हूँ कि चल रहा है।
हुँ।
ये वही चीज है ना कि मोदी जी की वो कहते हैं there is one thing about one thing constant about Modi that nothing is constant. तो मोदी जी का वो वाला हिसाब किताब है। तो बात रही अब कि चाइना, अच्छा Italy was the only country from G seven या major European Union, Belarus Europe में आता है, यूरोपियन यूनियन में नहीं आता।
यूनियन, बिल्कुल।
जी सेवन और यूरोपियन की वाहिद कंट्री थी जो बीआरआई में था, वो भी निकल गई।
निकल गई, बिल्कुल।
मेरे हिसाब से रशिया यूक्रेन के कंसेंसस से ज्यादा इटली को कन्विंस करना और जी ट्वेंटी के अंदर बुलवाना सेकेंड डे पे, ये एक बहुत बड़ी बात थी।
जी ट्वेंटी के अंदर बुलवाना, बिल्कुल। हम्म, हम्म, हम्म।
अच्छा देखिए
और मेलोनी की जो केमिस्ट्री दिख रही थी पीएम मोदी के साथ, ऐसा लग रहा था कि जैसे कई पुराने कई साल के दोस्त जो हैं वो मिल रहे हों और ऐसी बातें चल रही थी। हाव-भाव तो ऐसे दिख रहे थे।
सर, अगर आप आपको वो मैं उसके ऊपर आता हूँ आगे, लेकिन आप एक इसके अंदर आप चाइना का एक जो इसके अंदर जो वीकनेस है, कैसे फंसा कैसे है चाइना, टर्की तक आता है, टर्की से उनका था आगे ग्रीस से हम यूरोप में कनेक्ट करेंगे, ओ इटली से, इटली तो रहा नहीं, अब कौन सा बचा उधर, ग्रीस ही है उस एरिया में।
इटली से।
ग्रीस और टर्की की कितनी दुश्मनियां हैं ये तो सभी को पता है,
वो तो खैर हजारों साल पुरानी है वो भी। <chuckles>
हजारों। अच्छा बेंजेंटाइन एम्पायर और नीचे ये वाला ऑटोमन वगैरह ये आ गया। अच्छा इसके अंदर एक और चीज है, हमने लास्ट टाइम टर्की के ऊपर बात की थी इसी के ऊपर कि किस तरह टर्की को घेरा गया।
ऑटोमन एम्पायर, हाँ।
तो सर जिस तरह घेरा गया है तो फिर ज़ाहिर-सी बात है घेरा भी गया है।
हुँ, हुँ, हुँ।
फिर एफएटीएफ है, हाइपर इन्फ्लेशन हो गया है, लिरा मोर देन 130% गिर चुका है।
हुँ, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रही है।
अर्थक्वेक भी अभी ताज़ा-ताज़ा आया है। हाँ, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रही है, दोनों बेटों का नाम आ गया है उनकी ऑयल कंपनीज़ के ऊपर कि वो आईसिस से तेल खरीदती हैं। तो फिर तो बोलना ही था ना कि we support India's permanent membership at UNSC.
हाँ, और ये मुझे लगता है कि पाकिस्तानियों को बड़ा झटका लगेगा इस बात से कि जिस तरह पीएम मोदी और अ, एर्दोगन मिले, ठीक है, थोड़ी-सी कशीदगी दिख रही थी, लेकिन बयान आया कि भई नहीं हम आपको यूएनएससी की परमानेंट मेंबरशिप के लिए हम सपोर्ट करेंगे। तो ये तो पानी फिर गया पाकिस्तान के मंसूबों पर।
बिल्कुल।
दोस्त दोस्त नहीं दिख रहा है।
सर तो बहुत सारे दोस्त दोस्त ना रहे कल के दिन। आज का दिन ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, अभी तो एमबीएस का चल रहा है ना। आज एमबीएस स्टेट विज़िट पे है।
हाँ।
अभी तो आ, आज का देखिएगा, असल तमाशा आज का है।
हाँ, स्टेट विज़िट पे हैं, बिल्कुल।
क्योंकि एमबीएस पहले 6 घंटे से 8 घंटे के लिए पाकिस्तान में आने वाले थे, वो नहीं आए।
नहीं आया, हाँ।
और वो जाते हुए भी शायद नहीं आ रहे। ठीक है, तो
मतलब उनकी तरफ से शायद ऐसा अ, मैं अरब मीडिया को फ़ॉलो कर रहा था, तो उसमें ऐसा था कि अभी हम बताएँगे, जाएँगे पाकिस्तान लेकिन हम बताएँगे कि कब जाएँगे। अभी कोई हाँ। निश्चित नहीं।
तो भाई यही बात है, घूम फिर के शायद इज़्ज़त रखने के लिए आ जाएँ, तो वो अब ऐसा आना भी मैं कहता हूँ ऐसा 4 दिन भी आ जाए तो कोई फ़ायदा नहीं है ऐसा आने का।
अब आते हुए कहेंगे कि जी 2-4 बिलियन डॉलर दे दो यार मुझे।
ठीक है?
<laughs> कौन जेब खाली कराने जाएगा।
नहीं वो प वो 25 बिलियन डॉलर की बातें चल रही है ना, सुनी है ना आपने?
हाँ, इन्वेस्टमेंट की हाँ, इन्वेस्टमेंट की सुनी है मैंने।
हाँ, तो बस ये यही चलता रहता है। अब ये आपको कहीं अ, सऊदी मीडिया पे, अरब मीडिया में नज़र आई है?
नहीं, ये पाकिस्तानी मीडिया में नज़र आई मुझे।
ये वैसा ही है जैसे इराक जेएफ-17 खरीद रहा है। इराक की मीडिया पे है ही नहीं, पाकिस्तान की मीडिया पे वो जेएफ-17 इराक को बेच रहा है। तो ये वो वही बातें हैं। अर्जेंटीना की मीडिया पे है ही नहीं जेएफ-17 खरीद रहे हैं। ये अर्जेंटीना को भी जेएफ-17 बेच रहे थे।
ये तो बेच चुके थे, मतलब कई मैंने देखा मैंने बोला कि डील फाइनल, बेच चुके थे ये।
बेच हाँ। तो ये ये झूठ बोलना जो है ना, ये इनको बहुत महँगा पड़ जाता है दुनिया में हर जगह जहाँ पर भी ये जाते हैं। तो सर इसके अंदर एक आखिरी पॉइंट मैं इटली का और ऐड करूँ, अब इटली पे आ जाते हैं।
हुँ।
पहली चीज तो अगर प्रोजेक्ट गेटवे में इटली का भी इंपॉर्टेंस एक और भी है। देखें जब दुनिया का नंबर 1 आपको बनना है, इकोनॉमी, विश्व गुरु, मिलिट्री, मार्केट, फैक्ट्री, सब कुछ, तो आपको फिर अपनी शिपिंग लाइंस भी चाहिए, अपनी शिपिंग कंपनीज भी चाहिए।
हुँ।
ग्रीस दुनिया का चौथा सबसे बड़ा शिप बिल्डर भी है, शिपिंग लाइंस ग्रीस में किलो के भाव के हिसाब से पड़ी हुई है, इतनी शिपिंग लाइंस हैं ग्रीस के अंदर। इटली की सर देखें, मेडिटेरियन जो सी है दुनिया की सेकंड लार्जेस्ट शिपिंग लाइन वो इटली की है। इटली भी टॉप 5 या टॉप 10 में आता है शिप बिल्डर्स में। इटली हर किस्म की बनाता है। और इटली की जो कंपनी है फिनकांटेरी, ये इसके भी शेयर आज ऊपर है।
इटालियन स्टॉक एक्सचेंज पे इसके भी शेयर ऊपर हुए हैं। और फिनकांटरी यूरोप की सबसे बड़ी शिप बिल्डर है। ये नेवी ये कमर्शियल, टूरिज्म, आपके मिलिट्री, हर किस्म की शिप्स बनाते हैं, हर किस्म।
डिफेंस। हम्म।
तो जरूरी थोड़ी। अच्छा, मोदी जी ने वो लॉन्च भी किया हुआ है ना कि 2030 तक India कोई पता नहीं 112 शिपें बनाएगा कुछ मर्चेंट नेवी की, ऐसा कुछ लॉन्च किया हुआ है।
हम्म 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 हम्म।
तो ऐसी बात है सर, अब 112 से काम तो नहीं होगा ना, India को चाहिए हजारों के हिसाब से, तो कुछ इधर दी जाएंगी, कुछ डेवो वालों को बोल देंगे, कुछ हुंडई को बोल देंगे, कुछ मित्सुबिशी कावासाकी को बोल देंगे, कुछ फिनकांटरी को बोल,
मतलब सबके पास काम होगा। जैसे हमने अभी हवाई जहाज में किया, कमर्शियल प्लेन्स में किया कि हमने एयरबस को भी किया और इधर भी किया, उधर भी किया, इतने 1500 से ज्यादा प्लेन खरीद रहे हैं, तो शिप में भी वही कर दिया, सबको मिलेगा भाई,
सबको मिलेगा, सब में बटेगा।
सब में बटेगा।
ग्लोबल साउथ भी है ना सर, सब में बटना भी चाहिए।
हम्म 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 हम्म।